24 important benefit of ITR. दोस्तों ITR यानी कि income tax return, आपको हर साल income tax की रिटर्न भरनी होती है। तो आप अपनी रिटर्न भरते हैं या भरने का सोचने वाले हैं तो इस income tax return का क्या-क्या बेनिफिट आपको हो सकता है। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कितनी तरह की इनकम होती है। टाइप्स ऑफ इनकम के अंदर पाँच तरह की इनकम होती है। सैलरी या पेंशन की इनकम कमाते हैं, capital gain specially share market के अंदर या किसी प्रॉपर्टी को बेचा तो कैपिटल गेन होता है, हाउस प्रॉपर्टी किसी मकान दुकान प्लाट का कोई किराया आता है, बिजनेस या प्रोफेशन करते हैं तो ये आ गया। इन चारों में जो भी नहीं आएगा वो इस पांचवें में आ जाएगा, जैसे कि पार्ट टाइम इनकम, सेविंग का ब्याज, एफडी का ब्याज वगैरह। तो जिस तरह की आपकी इनकम होगी उसी तरह का आपको ITR भरना पड़ता है। ITR one two three four five six seven, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बना रखी है कि कौन सी इनकम होने पर कौन सी ITR आपको भरनी होती है। इसके बाद में बात करेंगे दोस्तों बेसिक एग्जम्पशन लिमिट की, जो कि income tax return भरने की एक लिमिट होती है। इसमें दो टैक्स रिजाइम होती है। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना चाहते हैं और आपकी उम्र साठ साल से कम है तो ढाई लाख रुपए से ज़्यादा आपकी इनकम हो जाती है तो आपको ITR भरनी पड़ेगी। अगर आपकी एज साठ साल से अस्सी साल है तो तीन लाख रुपए के बाद ITR भरनी पड़ेगी और अस्सी साल से ऊपर वालों के लिए पाँच लाख रुपए ये लिमिट रखी गई है। ये जो लिमिट है दोस्तों ये ग्रॉस टोटल इनकम है, मतलब किसी भी तरह की डिडक्शन और एग्जम्पशन लेने से पहले। वैसे तो ओल्ड टैक्स रिजाइम में पाँच लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं देना होता है। सेक्शन एटी सेवन ए बोलता है कि जितना टैक्स आपका बनेगा वो बारह हज़ार पाँच सौ तक का माफ़ हो जाएगा, लेकिन ढाई लाख, तीन लाख, पाँच लाख रुपए की लिमिट आपको ध्यान देनी है। और वहीं बात कर लेते हैं न्यू टैक्स रिजाइम में अगर आप जाते हैं तो तीन लाख रुपए की लिमिट है, ये आपकी ITR भरने की लिमिट है, जिसे कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट बोलते हैं। यहाँ साठ साल अस्सी साल का कोई कंसेप्ट नहीं है, सभी व्यक्तियों के लिए ITR भरने की जो जरूरत है वो तीन लाख रुपए के ऊपर हो जाती है। तो income tax return के क्या बेनिफिट है दोस्तों? Income tax return ITR एक फॉर्म होता है जिसके अंदर कि आप डिक्लेयर करते हैं आपकी इनकम। ये चल करके आप गवर्नमेंट को बताते हैं कि मेरी इतनी इनकम है, मेरा इतना टैक्स बनता है, इतनी मैंने डिडक्शन लेनी है, इतनी मैंने एग्जम्पशन लेनी है। एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर का होता है। जब भी आप ITR भरते हैं तो एक साल की पूरी की पूरी लेखा जोखा आप देते हैं। अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज़्यादा है, जो हमने अभी डिस्कस की थी, तो ITR भरनी मैंडेटरी है। अगर टाइम से नहीं भरते हैं तो पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी भी आपको लग सकती है। तो सबसे पहला बेनिफिट income tax return भरने का, इजी लोन अप्रूवल। दोस्तों आजकल आधी से ज़्यादा दुनिया लोन पर चल रही है। कोई भी मकान देख लो, कोई भी आप व्हीकल देख लो, किसी भी तरह का आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं और खरीदते हैं तो आप लोन लेते हैं। स्पेशली दोस्तों home loan, car loan, personal loan, education loan, बहुत सारे लोन होते हैं। तो ये income stability of borrowers is critical for the lender. जो कोई व्यक्ति लोन देगा उसको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपकी स्टेबल इनकम है, आप एक रेगुलर कमाई कर रहे हैं, तो आपको income tax return देनी पड़ती है। कम से कम तीन साल की ITR आपकी मांगते हैं। अभी आपका जो साल चौबीस है उससे पहले वाला तेईस था, उससे पहले बाईस था, तो ये ITR मांगते हैं। वैसे तो इसके काफ़ी डिटेल के अंदर चले जाएंगे हम तो काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी कि तीन साल की ITR कैसे कैसे होनी चाहिए, कितना गैप होना चाहिए, लेकिन मोटा मोटी मैं बता दूं लोन लेने के लिए आपको income tax return बहुत ही मैंडेटरी होती है।
दूसरा काम होता है दोस्तों क्रेडिट कार्ड। आपको पता होगा आजकल आधे से ज़्यादा चीज़ें क्रेडिट कार्ड पर हम लेते हैं, ईएमआई वगैरह पर लेते हैं। एक तो हमें टाइम से पूरा पैसा नहीं देना पड़ता है, दूसरा बोनस रिवॉर्ड्स वगैरह काफ़ी सारे कैशबैक वगैरह इसके ऊपर मिल जाते हैं। तो हम हर कोई व्यक्ति क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह करना चाहता है। तो क्रेडिट कार्ड कंपनियां भी चाहती हैं कि क्या आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड है और आप क्रेडिट कार्ड को यूज़ तो कर लेंगे, क्या बाद में इस क्रेडिट कार्ड का बिल भरने के लायक होंगे भी नहीं होंगे। तो इसके लिए भी income tax return एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। इसके बाद में जो दोस्तों बेनिफिट आ रहा है वो इनकम का प्रूफ। आपको पता होगा बहुत बार आपको इनकम का प्रूफ देना पड़ता है, जैसे कि इनकम सर्टिफिकेट भी बोलते हैं। तो दोस्तों income tax return एक ability to work as income proof का भी ये काम करती है। डिटेल इन्फॉर्मेशन होती है आपकी सालाना इनकम के बारे में कि आपने कितना टैक्स पेड किया है, कितनी आपकी इनकम है। तो बहुत बार ये इनकम के प्रूफ में भी मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड है इनकम के प्रूफ में। तो ITR भरें और इनकम का प्रूफ के तौर पर आप उसे यूज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एड्रेस का प्रूफ। कई बार कोई व्यक्ति के डिटेल अलग अलग डॉक्यूमेंट में अलग अलग एड्रेस होता है या इन्फॉर्मेशन अलग होती है, तो अगर आप कंटिन्यूटली income tax return भर रहे हैं तो ये वैलिड प्रूफ ऑफ रेजिडेंट हो सकता है। अगर आप आधार अप्लाई करते हैं, आप अपना पासपोर्ट अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पर income tax का असेसमेंट है वो इनकम जो पासपोर्ट ऑफिसर है वो उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। क्विक वीज़ा प्रोसेसिंग। दोस्तों वीज़ा बाहर जाना, विदेश में जाना, हवाई जहाज़ की यात्रा करना बहुत सारे लोगों का सपना होता है। जैसे स्पेशली बात करें हम कनाडा की, ऑस्ट्रेलिया की, यूके की, यूएसए की और भी बड़ी बड़ी कंट्रियाँ दोस्तों, वो जब भी आप उनका वीज़ा अप्लाई करना चाहेंगे तो ITR एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। चाहे आपका स्टडी वीज़ा हो, वर्क वीज़ा हो, स्पाउस वीज़ा हो, टूरिस्ट वीज़ा हो, डिपेंडेंट वीज़ा हो, इन सभी के लिए income tax return देनी पड़ती है। ये क्यों देनी पड़ती है? क्योंकि ये एम्बेसी जो होती हैं इंटरनेशनल, ये आपको जस्टिफाई करना चाहती हैं कि आपके पास इतनी इनकम है, आप एक जेन्युइन ट्रेवलर हैं, कि आपके पास इतनी इनकम है कि आप इसको अपने ट्रिप को स्पॉन्सर कर सकते हैं, खुद कर सकते हैं या आपके फैमिली मेम्बर कर सकते हैं। तो वीज़ा के लिए दोस्तों आपको ITR भरनी बहुत ही ज़रूरी है। क्लेम टैक्स रिफंड, आपको पता होगा टीडीएस आपका कट जाता है कई बार कि आपको एक सर्टेन लिमिट से ज़्यादा कोई इनकम आती है। सपोज करो बैंक की एफडी आई आपकी, एफडी पर चालीस हज़ार से ऊपर आपका टीडीएस कटता है। टीसीएस भी आप कोई व्हीकल वगैरह परचेज करते हैं, कोई आपने एडवांस टैक्स भर दिया है, तो क्या होता है दोस्तों कई बार ये टैक्स आपका ज़्यादा भरा जाता है या ज़्यादा कट जाता है। लेकिन जब ITR भरते हैं एक साल ख़त्म होने के बाद में, जब आपको पता लगता है कि मेरा तो इतना टैक्स नहीं बन रहा था, तो जितना भी एक्स्ट्रा टैक्स बन रहा था दोस्तों वो आप रिफंड ले सकते हैं। वो तभी आ पाएगा जब आप अपनी income tax की रिटर्न भरेंगे। तो ITR भरिए और एक्स्ट्रा पैसा जो है आप अपना रिफंड ले सकते हैं। अब दोस्तों कंपनसेट ऑफ लॉसेज, कोई भी बिजनेस है कभी भी लॉस में हो सकता है, तो भगवान ना करे आपको कभी भी लॉस हो, लेकिन आपको कभी भी लॉस हो गया है तो इनकम के ऊपर तो गवर्नमेंट आपसे टैक्स मांग लेती है, थर्टी परसेंट तक का टैक्स आपको देना पड़ता है। लेकिन जब भी कोई लॉस होता है तो आपको उसका टैक्स वापस तो नहीं देंगी, लेकिन आपके साथ में income tax डिपार्टमेंट खड़ा है कि आप लॉस के अंदर दोस्तों दो कैटेगरी होती है।
एक होता है सेट ऑफ। सेट ऑफ का मतलब है कि उसी साल में अगर किसी और हेड में आपकी इनकम हुई है तो उसे आप एडजस्ट कर लें, वो भी नहीं हो पाता है तो होता है कैरी फॉरवर्ड, मतलब इस साल आपको लॉस हो गया है कोई दिक्कत नहीं है, अगले साल आपको प्रॉफिट होगा तब हमें टैक्स मत देना। तो स्पेशली अगर आप शेयर मार्केट के अंदर ट्रांजेक्शन करते हैं इंट्राडे के अंदर और फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर, तो ये बिजनेस की इनकम होती है। इसके अलावा long term capital loss, short term capital loss हुआ है या बिजनेस में लॉस हुआ है तो आने वाले चार साल या आठ साल आपके लॉस के हिसाब से उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं और आने वाले साल में अगर प्रॉफिट होता है तो पहले इस लॉस को एडजस्ट किया जाएगा, फिर आपको प्रॉफिट पर टैक्स देना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रिजम्पटिव टैक्सेशन की। दोस्तों आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में बड़े सारे ट्रांजेक्शन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने तीस लाख रुपए जमा करवा दिया अपने सेविंग या करंट अकाउंट में, तो आपको पता होगा सेविंग अकाउंट में दस लाख से ज़्यादा पैसा जमा करवाते हो तो आपको income tax डिपार्टमेंट नोटिस भेज सकता है। लेकिन आप प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के अंदर I T R four भरते हैं और अपनी सेल का आठ परसेंट नेट प्रॉफिट दिखा देते हैं, मतलब आठ या चौबीस, दो लाख चालीस हज़ार रुपये हो गया आपका। तो यहाँ पे क्या होगा, आपने ना तो बुक्स ऑफ अकाउंट बनाने की ज़रूरत है आपको, क्योंकि आप छोटे ऑडिटेड, आपकी ऑडिट भी नहीं होती है। तो अगर आप एक सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आप पचास परसेंट अपना नेट प्रॉफिट दिखा सकते हैं। तो कहने का मतलब अगर आप ITR भरते हैं और स्पेशली ITR फोर भरते हैं तो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में जाने के बाद आप अपने ट्रांजैक्शंस को जस्टिफाई कर सकते हैं। ज़्यादा बुक्स ऑफ अकाउंट आपको नहीं बनानी पड़ेगी अगर आप ITR फोर की फोर्टी फोर ए डी और फोर्टी फोर ए डी ए की कंडीशंस को फुलफिल करते हैं। इसके बाद में प्रोटेक्शन अगेंस्ट ब्लैक मनी। दोस्तों रिसेंट ईयर में गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं ब्लैक मनी को रोकने के लिए, आउटफ्लो फ्रॉम इंडिया। तो ये आपका गोल रहता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कि डिस्क्लोज करनी है foreign asset owned by tax payer in their annual return. ITR के अंदर आपको बताना पड़ेगा कि इंडिया से बाहर आपकी कोई एसेट है, सपोज करो कोई प्रॉपर्टी, कोई इन्वेस्टमेंट आपने इंडिया से बाहर कर रखी है तो आपको वो उसको शो करना पड़ेगा। तो आप शो करेंगे तो आपको पता है income tax की नज़र में आप आ जाएंगे कि आपकी बाहर भी कोई प्रॉपर्टी है, एसेट है, तो उसके ऊपर income tax डिपार्टमेंट, हालांकि ये बेनिफिट तो income tax डिपार्टमेंट को होने वाला है, लेकिन फिर भी इनडायरेक्टली तो ये हमारे भले के लिए ही करते हैं। इसके बाद में अवॉइड पेनल्टीज, आपको पता होगा ITR भरनी अगर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो आपको ड्यू डेट के अंदर अंदर भरनी चाहिए। अभी जो आपका फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस खत्म हुआ है उसका असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस होता है। इसकी income tax return भरने की लास्ट तारीख है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस। इस तारीख तक अगर आप नहीं भर पाते हैं और इकतीस दिसंबर तक आप इसे भर सकते हैं, लेकिन आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच है तो एक हज़ार की पेनल्टी और पाँच लाख से ऊपर है तो पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी। तो आप अपनी income tax की रिटर्न टाइम से भर देते हैं तो ये पेनल्टीज भी आपको नहीं देनी पड़ेगी। अब दोस्तों हाई इंश्योरेंस का जो कवरेज आपको लेना है, आपको पता होगा नॉर्मल ट्रेडिशनल इंश्योरेंस जो होता था, आप बीस हज़ार पचास हज़ार रुपये का तीन महीने का छः महीने का इंश्योरेंस किस्त भरें, आपका इतना इंश्योरेंस हो जाएगा। लेकिन आजकल टर्म इंश्योरेंस आ गया है जिसके अंदर बहुत सारी कंडीशंस में तो आपको पैसा वापस नहीं मिलता है, लेकिन आपका जो टर्म होता है, इंश्योरेंस होता है, वो बहुत बड़ा हो जाता है।
फॉर एग्जांपल एक करोड़ रुपए का आपको अगर अपना बीमा करवाना है, हालांकि इसका पैसा वापस कुछ नहीं मिलता है जो आप किस्त भरते हैं, लेकिन अगर आप एक करोड़ का बीमा, ये देखिए पचास लाख से ज़्यादा का कोई बीमा करवाना है आपने, तब क्या करते हैं वो जो बीमा कंपनी है वो ये जानना चाहती है, चेक करना चाहती है कि क्या एक्चुअल में आपकी कीमत एक करोड़ रुपये है, कि आप इतने के वर्थी हैं, इतने लायक हैं। तो ये कैसे पता लगेगा? आपकी कमाई से पता लगेगा आप कितनी कमाई कर रहे हैं और क्या आपको ये एक करोड़ का इंश्योरेंस देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो अगर आपने ITR भरी होगी, अच्छी income tax return भरी होगी, तो आपका हाई जो कवरेज है वो इंश्योरेंस का मिल जाएगा। अब दोस्तों हेल्प क्लेम डिडक्शंस, आपको पता होगा बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ पीपीएफ के अंदर, एलआईसी के अंदर, ईएलएसएस के अंदर और भी बहुत सारे डिडक्शंस होते हैं और एक्सपेंस करना पड़ता है आपको, जैसे कि मेडिकल के अंदर हो गया, आपकी बच्चों की फ़ीस के ऊपर हो गया, और आपको घर का जो किराया वगैरह देना पड़ता है, कोई डोनेशन देते हो, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, आपको छूट मिल जाती है, क्योंकि income tax का सेक्शन एटी सी से लेकर के एटी यू तक, इसके अलावा बहुत सारी एग्जाम्पशंस भी है, जैसे एचआरए की छूट वगैरह है। आपने ये खर्चा कर दिया, पैसे इन्वेस्ट कर दिए, तो गवर्नमेंट कहती है आप इसको इनकम में घटा सकते हो, अपनी छूट ले सकते हो। तो ये चीज़ें आपने क्लेम करनी है, तब भी आपको ITR अपनी ड्यू डेट से पहले ही भरनी पड़ती है। अब बात करते हैं authenticate evidence of your earning. दोस्तों आप एक पाँच लाख कमा रहे हैं, दस लाख कमा रहे हैं, बीस लाख कमा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, सुबह पाँच बजे उठ के जाते हैं और रात को ग्यारह बारह बजे तक काम करते हैं और आपकी ये मेहनत की कमाई है, लेकिन जब तक आप income tax return नहीं भरते हैं, गवर्नमेंट को नहीं बताते हैं कि हमारी इतनी इनकम है, तो ये आपकी ब्लैक ही मनी मानी जाएगी। तो ऑन रिकॉर्ड इनकम अगर आप चाहते हैं, कैपिटल अपनी पूंजी बनाना चाहते हैं फ्यूचर के अंदर दोस्तों ऐसी कोई ट्रांजैक्शंस करनी है, फॉर एग्जांपल अगर आपने चालीस लाख रुपए की कोई भी प्रॉपर्टी खरीदनी है तो उसके लिए आपको पता होगा तीस लाख से ज़्यादा की प्रॉपर्टी की सूचना रजिस्ट्रार income tax डिपार्टमेंट को दे देता है। तो आप चाहते हैं कि चालीस लाख रुपए एक नंबर के हों, तो धीरे धीरे आपने पिछले सालों की ITR भरी होगी तो आपका पैसा इकट्ठा होता रहेगा, ये कैपिटल बन जाएगी, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो एक नंबर का पैसा या पूंजी बनाने के लिए भी ITR भरनी चाहिए। स्कॉलरशिप एंड एडवांटेज, दोस्तों आपको पता होगा बहुत सारी अथॉरिटीज़ होती है वो ITR इनकम का सोर्स देखती है, गवर्नमेंट है या प्राइवेट है। फॉर आपको आपको ITR का प्रूफ वहाँ पे सबमिट करने को मांगती है कि इंस्टीट्यूट है, कोई यूनिवर्सिटी है, स्कॉलरशिप देनी है। ITR एस्टेब्लिश करती है द स्टूडेंट की ability to prove their income and, क्योंकि आपको पता होगा कई बार तो जो इकोनॉमिक वीक होते हैं सेक्शन होते हैं उसके अंदर भी आपको वहाँ पे, जैसे सपोज करो फॉर एग्जांपल EWS है, इसके अंदर आपका कम फीस लगने वाली है या माफ़ होने वाली है, तो ये कैसे पता लगेगा कि आपकी इनकम कितनी है? अगर ITR भरी होगी तो ये इनकम का प्रूफ होता है, ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होता है कि हम खुद चल के बता रहे हैं कि हमारी इतनी इनकम है, तो स्कॉलरशिप वगैरह में भी ITR आपकी मांग ली जाती है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों फंडिंग फॉर स्टार्टअप वेंचर। आप प्लान कर रहे हैं एक न्यू कंपनी बनाने का या ग्रो कर रहे हैं किसी एग्जिस्टिंग कंपनी को, तो आपको फंडिंग आउटसाइड सोर्स से लेनी पड़ेगी जो कि वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं। तो ये इन्वेस्टर जो होते हैं इंक्वायर अबाउट द स्पेसिफिक आपकी इनकम को एवल्यूट करेंगे कि पहले बिजनेस ने कितना कुछ किया था, क्या किया था, तो ये भी अगर आपने ITR भरी होगी तो स्टार्टअप्स फंडिंग वगैरह में आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपकी benefit for independent contractor and professional. बहुत सारे ऐसे ठेकेदार कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो बड़ा ही लेन देन करते हैं, किसी का पैसा आ रहा है किसी का पैसा जा रहा है, या कुछ ऐसे प्रोफेशनल होते हैं। तो सेल्फ एम्प्लॉयड या इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर है वो डू नॉट रिसीव फॉर्म सोलह, क्योंकि फॉर्म सोलह में तो आपका टीडीएस कट जाएगा, ऑन रिकॉर्ड इनकम आ जाएगी। और there ITR is frequently only, सिर्फ ITR ही वो रिकॉर्ड होती है कि उन्होंने अपना टैक्स भरा है, इनकम दिखाई है अपनी। तो विदाउट दिस एविडेंस आपको फंडिंग की प्रॉब्लम आएगी और आपको ट्रांजैक्शनल इशू भी आएंगे। तो इस तरह से आप कोई कॉन्ट्रैक्टर हैं या प्रोफेशनल हैं तो अपनी income tax की रिटर्न जरूर भरें। इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों गवर्नमेंट टेंडर्स की। आप गवर्नमेंट का कोई टेंडर लेना चाहते हैं तो उनकी चेकलिस्ट होती है एक कि हमें ये ये डॉक्यूमेंट चाहिए, आपकी ऑडिट चाहिए, ITR चाहिए। तो ऑडिट हो, ITR हो, जीएसटी हो, इन सभी के अंदर income tax return एक मैंडेटरी डॉक्यूमेंट होता है। आपने ITR टाइम से भरी होगी तो आपको टेंडर वगैरह लेने में आसानी हो जाएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़, एक बेनिफिट दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, सेक्शन 148, ये होता है नॉन फाइलिंग का नोटिस। अगर आपने अपने बैंक अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शंस किए, आपके पैन कार्ड में कोई ऐसे ट्रांजैक्शंस किए जो कि हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस कहलाते हैं दोस्तों, आजकल तो ए I S और टी एस में शो हो जाते हैं, फॉर्म छब्बीस एस में शो हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल 10 लाख से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट आपने कर दिया, इसके बाद में दोस्तों 10 लाख से ऊपर की एफ डी करा ली, कोई प्रॉपर्टी खरीदी, क्रेडिट कार्ड का बिल वगैरह भरा आपने, तो ये सारी की सारी सूचना क्रेडिट कार्ड कंपनी या बैंक वाले income tax डिपार्टमेंट को दे देते हैं। और आपने ITR नहीं भरी है दोस्तों तो नॉन फाइलिंग का नोटिस आएगा, ये आपको 3 साल से 6 साल तक आ सकता है। तो अगर आप इस नोटिस से बचना चाहते हैं, हमने बहुत ही ऐसे केस देखे हैं इन्होंने अनाप शनाप ट्रांजैक्शंस कर दी है और ITR नहीं भरी है। ITR भरी होती तो ये नोटिस आपको नहीं आता था। तो नोटिस से बचना है तो ITR आप अपने ज़्यादा ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं तो भर सकते हैं। इसके बाद में प्रिवेंट आर्बिट्रेरी टैक्स असेसमेंट। दोस्तों क्या होता है, जैसे अभी हमने पीछे बात की थी 148 का अगर कोई नोटिस आया है तो उसके लिए आपका सेक्शन 147 में असेसमेंट किया जाता है। आपको नोटिस भेज के पूछा जाता है कि आपने इतना लेन देन किया है, रिटर्न क्यों नहीं भरी है, इसके आप जवाब दीजिए, रिप्लाई दीजिए, प्रूफ दीजिए कि पैसा कहाँ से आया था। Income tax डिपार्टमेंट आपको बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होता है सेक्शन 144 का। आपने, आपको पता होगा दोस्तों जो मैसेज आता है, ये जो आपको नोटिस आएगा, ये पहले तो टेक्स्ट मैसेज करते हैं या ईमेल करते हैं, और बहुत बार रेयर केस में ही लास्ट में आपको जो है कुरियर आता है, डाक आती है घर पे, जो कि पोस्ट से आता है। तो क्या होगा, ये लास्ट तक पोस्ट तक आता था, आपका आधा असेसमेंट तो हो जाता है। अगर आप उसको भी रिप्लाई नहीं देते हैं तो सेक्शन 144 में बेस्ट जजमेंट असेसमेंट आपका कर दिया जाएगा। जितना भी ट्रांजेक्शन था उसको सारी को इनकम मान के आप पे टैक्स पेनल्टी लगाई जा सकती है। तो आप भी मेक श्योर करें कि अपनी रिटर्न भरें ताकि आपका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट ना हो पाए। Avoid, avoid higher tax deduction collections. आपको पता होगा पिछले 3 सालों की रिटर्न किसी ने नहीं भरी है तो income tax डिपार्टमेंट ने एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया था, सेक्शन 206 ए बी, 206 सी सी ए, तो 2 times of the rate prescribe. वैसे नॉर्मली 10% टी डी एस अगर आपका कटता है और आपने पिछले 3 साल की रिटर्न नहीं भरी है तो आपका 20% टी डी एस काटा जाएगा।
या जो रेट है या पाँच परसेंट, इनमें से जो भी ज़्यादा होगा उतना टीडीएस काटा जाएगा। तो आप अपनी रिटर्न भरनी प्लीज़ सुनिश्चित करें ताकि आपका ज़्यादा टीडीएस या टीसीएस काटा ना जाए। मिटिगेट ऑफ टैक्स स्क्रूटनी, हमने आपको बताया था रेगुलर एंड एक्यूरेट ITR अगर आप भरते रहेंगे तो सब आपका जो टैक्स स्क्रूटनी के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि तीन साल चार साल आपने रिटर्न नहीं भरी, एक साल रिटर्न भर दी और ट्रांजैक्शंस आपके रेगुलर हो रहे हैं, तो वहाँ पे आपकी टैक्स स्क्रूटनी हो सकती है। प्रॉपरली आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, टैक्स ऑडिट के मामले में ज़्यादा होता है। तो आप मेक श्योर करें कि दोस्तों income tax स्क्रूटनी से बचना है तो प्रॉपर और अच्छे से आप अपनी income tax return भरिए। इसके बाद में एक और बेनिफिट ITR भरने का है, एनहांस फाइनेंशियल डिसिप्लिन। आपको पता होगा इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को आपका साल खत्म हुआ, इसके बाद में इकतीस जुलाई तक आपको अपनी ITR भरनी है। ITR में आपको पता होगा किसी भी सीए या टैक्स प्रोफेशनल की हेल्प लेंगे तो वो आपसे पूछेंगे कि आपका ये पैसा कहाँ से आया था, ये कहाँ से नहीं आया था। फालतू की ट्रांजैक्शंस को आपको रोकेंगे, कैश डिपॉजिट करने से आपको रोकेंगे। तो आप ITR रेगुलरली फाइल करते हैं तो फाइनेंशियल डिसिप्लिन आपका बनेगा। फालतू के ट्रांजैक्शंस हैं, डिटेल आपको रखनी पड़ेगी रिकॉर्ड की, इनकम की, इन्वेस्टमेंट की, खर्चों की, ताकि आपका ट्रू एंड फेयर आपका पोजीशन है वहाँ पे शो हो। तो इस तरह से आप अपनी रिटर्न भरेंगे तो आपका डिसिप्लिन है फाइनेंशियल बहुत अच्छा हो जाएगा। अब इसके बाद एक बेनिफिट है दोस्तों, ITR required for selling your product to the government. If you are producing a commodity which is purchase by the government purchase करती है तो आपको अपनी ITR प्रोवाइड करनी पड़ेगी। बेस्ट एग्जाम्पल है electricity produce user solar power. तो इसके लिए दोस्तों गवर्नमेंट है इन दिनों में जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है वो आपसे ले सकती है, लेकिन यू कैन सेल अगर आपके पास पिछले दो तीन सालों की इनकम का प्रूफ होगा, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया इनकी एक प्रॉपर चेकलिस्ट होती है, इसके अंदर डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करने पड़ेंगे आपको। अगर वो प्रोवाइड करवा देते हो तभी आपको जो है ये income tax का बेनिफिट होने वाला है। कंट्रीब्यूशन टू नेशन बिल्डिंग, दोस्तों देश में योगदान करना एक बहुत ही बड़ी बात है। आपको पता होगा मोदी जी या कोई भी गवर्नमेंट होती है तो कितना देश के लिए कंट्रीब्यूशन करवाती है, रोड बनाती है, चिकित्सा, शिक्षा, बहुत सारा पैसा लगाती है। तो टैक्स कलेक्ट होता है टैक्स पेयर का, ये सबसे बड़ा सोर्स होता है। हमने एक पिछली वीडियो में सत्रह परसेंट और अठारह परसेंट ये जीएसटी और ये income tax, तो इस तरह से पैंतीस छत्तीस परसेंट तो हमारा टैक्स से ही जो गवर्नमेंट का टोटल, टोटल रेवेन्यू आता है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, ये खर्चे करती है डेवलपमेंट पे, वेलनेस प्रोग्राम पे, कंट्रीब्यूशन पे। तो इस तरह से आप एक जिम्मेदार नागरिक का भी कर्तव्य करते हैं। इस तरह से दोस्तों ये सारे के सारे बेनिफिट हमने डिस्कस किए। कोई बेनिफिट डिस्कस करने से रह गया हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं ताकि हमें भी पता लगे ये बेनिफिट और मिलता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें, कम से कम पाँच सात लोगों को जरूर शेयर करें दोस्तों, जो ITR नहीं भरते हैं या ITR भरते हैं तो उनको इनका बेनिफिट नहीं पता है, ताकि उनको भी सूचना पहुंच जाए। हमारा उद्देश्य है दोस्तों आपको फाइनेंशियली मोटिवेट करना, आपको अवेयर करना होता है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।